Hello everyone, welcome to Sci-Brain. Today we will study preservation of food. हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था कि microorganism हमारे लिए कैसे हार्मफुल हो सकते हैं और कैसे यूज़फुल। हम सबको पता है microorganism हमारे फूड को स्पॉइल कर देते हैं। आपने अपने घर में देखा होगा, अगर हम खाने को रेफ्रिजरेटर में नहीं रखते हैं तो उसमें स्मेल आने लगती है। वो इसलिए आती है क्योंकि हमारे फूड पे माइक्रोबियल अटैक हो जाता है और हमारा खाना ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए हमें अपने फूड को प्रिजर्व करना पड़ता है ताकि उस पर कोई माइक्रोबियल अटैक ना हो और उसे हम स्पॉइलेज होने से बचा सकें। Food preservation. Food preservation क्या होता है? Food preservation एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम अपने फूड को फिजिकल और केमिकल मेथड के थ्रू ख़राब होने से बचाते हैं, उसे ही हम food preservation बोलते हैं। फूड को हम प्रिजर्व बहुत अलग अलग मेथड से कर सकते हैं, जैसे कि कुछ केमिकल मेथड होता है, कुछ फिजिकल मेथड होता है। Let's see the method by which we can preserve our food. Number one is preservation of food by sun drying method. Sun drying method में क्या होता है, हम अपने फूड को सन एक्सपोजर में रखते हैं, तो सन की हीट की वजह से हमारे जो फूड के अंदर वाटर कंटेंट होता है वो रिड्यूस हो जाता है और हमारा फूड ड्राई हो जाता है। तो जब हमारे फूड के अंदर कोई मॉइस्चर नहीं होगा तो उस पर microorganism अटैक नहीं कर सकते ड्राई फ्रूट पे, तो हमारा फूड ऐसे प्रिजर्व हो सकता है। जैसे कि हम टोमेटोज़ अगर हमें लॉन्ग रन तक यूज़ करने हैं तो हम क्या करेंगे, टोमेटोज़ को ड्राई करेंगे इन सन एक्सपोजर। और जैसे मेथी आपको यूज़ करनी है तो you can dry methi as well also. और जैसे स्पिनच हुआ, आप स्पिनच भी ड्राई करके रख सकते हैं, उसे प्रिजर्व कर सकते हैं। The second method is preservation of food by heating. Heating से भी microorganism किल हो जाते हैं और हमारा food प्रिजर्व हो जाता है। जैसे कि हम अपने मिल्क को बॉईल करते हैं, हम अपने मिल्क को बॉईल क्यों करते हैं? ताकि वो जल्दी से ख़राब ना हो। अगर जैसे हमने नॉर्मली मिल्क ऐसे ही रख दिया हीट में, जैसे समर्स में हम रख देते हैं, तो उस पर बहुत जल्दी माइक्रोबियल अटैक हो जाता है, क्योंकि microorganism को बहुत एक फाइन इन्वायरमेंट मिल जाता है उस पर अटैक करने के लिए। तो that's why we boil our milk to prevent it from spoilage. The third method is preservation of food by cooling. जैसे हमने पढ़ा था, हीटिंग से हमारा फूड जो है माइक्रो प्रिजर्व हो जाता है क्योंकि उसमें microorganism किल हो जाते हैं। ऐसे ही लो टेम्परेचर पे हमारी ग्रोथ जो होती है microorganism की इनहिबिट हो जाती है और हमारा खाना स्पॉइलेज से बच जाता है। लो टेम्परेचर में क्या होता है, हमारा जो फूड है काफ़ी लंबे समय तक फ्रेश रहता है। जैसे कि हम अपने घर में रखते हैं कुक्ड फूड भी उसमें रखते हैं, रेफ्रिजरेटर में रखते हैं, वेजिटेबल्स रखते हैं, आटा गूंदा हुआ रखते हैं, कुछ फ्रूट्स रखते हैं। वो हम इसलिए रखते हैं ताकि वो हम अपने फ्रूट्स और वेजीज़ या कुक्ड फूड जो भी हैं उनको थोड़े टाइम तक सेफ करके रख सकें और माइक्रोबियल अटैक से बचा सकें।
Number fourth is preservation of food by common salt. Common salt से भी हम अपने फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। आप इस पिक्चर में देख रहे होंगे that this is a piece of meat. इसमें क्या, this man is coating a layer of salt. इसमें हम देख रहे हैं कि इसमें जो है बहुत एक फाइन लेयर सॉल्ट की लगा दी है। वो इसलिए लगाई है कि अगर microorganism इस पर अटैक करते हैं मीट पे तो उस वो microorganism डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में नहीं आएंगे मीट के, बिकॉज उसके ऊपर फाइन लेयर है कॉमन सॉल्ट की। और कॉमन सॉल्ट एक अच्छा प्रिजर्वेटिव यूज़ होता है for meats also and for such raw mangoes also we use common salt. So by this method we can also preserve our food. Now the fifth method is preservation of food by sugar. Sugar एक बहुत अच्छा प्रिजर्वेटिव यूज़ करते हैं हम जैम्स और जेलीज़ में। शुगर क्या करता है, जो फ्रूट के अंदर जो मॉइस्चर कंटेंट होता है उसको रिड्यूस कर देता है। इसी वजह से हमारी microorganism उस पर जल्दी से ग्रो नहीं कर पाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक मैंगो लेकर आते हैं, आप एक दो दिन बाद देखते हैं वो स्पॉट्स पड़ जाते हैं, वो ख़राब हो जाता है। तो हम क्या कर सकते हैं, एप्पल्स का हम जैम बना सकते हैं और पाइनएप्पल का हम जैम बना सकते हैं। तो इससे हम अपने फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं और उसको काफ़ी टाइम तक यूज़ कर सकते हैं, just like jams and jellies के फॉर्म में। Now the sixth method is preservation of food by chemicals. अभी हमने पढ़ा था जो हमारा जो preservation of food by physical method, उसमें कोई केमिकल का यूज़ नहीं हुआ था। लेकिन केमिकल मेथड में क्या होता है, हमारे कुछ केमिकल्स यूज़ होते हैं फूड को प्रिजर्व करने के लिए, जैसे sodium metabisulphite and sodium benzoate. इन इसको हम यूज़ करते हैं फूड को प्रिजर्व करने के लिए। जैसे आपने मार्केट में देखा होगा जूसेस मिलते हैं और जैम्स और जेलीज़ होती हैं, तो वो उसमें ये वाले केमिकल्स डाले जाते हैं ताकि वो काफ़ी लॉन्ग टाइम के लिए हम उसको यूज़ कर सकते हैं। Now the last method is preservation of food by mustard oil and vinegar. ये भी एक फिजिकल मेथड है फूड को प्रिजर्व करने का। आपने देखा होगा अपनी मम्मी को अचार में तेल डालते हुए मस्टर्ड ऑयल। तो क्या होता है, अचार में वो क्या करती हैं, बहुत ऊपर तक फाइन लेयर एकदम डिप हो जाता है आपका मैंगो या फिर लेमन है। तो क्या होता है, मस्टर्ड ऑयल की वजह से जो microorganism को एक बहुत अच्छा इन्वायरमेंट नहीं मिल पाता उस अचार पे अटैक करने के लिए। तो इसी वजह से हमारा मस्टर्ड ऑयल और विनेगर घर में यूज़ होता है प्रिजर्व करने के लिए फूड। सो ये हमारे methods थे फूड को प्रिजर्व करने के लिए। तो there are two method, physical method और केमिकल मेथड। ये हमारा microorganism friend and foe chapter का एक टॉपिक था। I hope आपको पसंद आया हो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को हिट ज़रूर कीजिएगा।